येन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः, तेन त्वाम प्रति बंधनामी रक्षे माचल माचल। हर बहन चाहती है कि उसका भाई सुरक्षित रहे, दीर्घायु रहे, उसका भविष्य उज्जवल हो, उसके भाई से हर एक आकस्मिक विघ्न बाधा दूर हो जाए और भाई के भाग्य का परचम लहराता रहे। इसके लिए मैंने और आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र ने भाई और बहन के इस अटूट रिश्ते के लिए एक राखी का निर्माण और उसे विधिवत प्राण प्रतिष्ठित करने का कर्म पूरा कर लिया है। अभिमंत्रित की गई राखी अक्षत कुमकुम के साथ आपको हम भिजवा रहे हैं। बस आप अपना एड्रेस दीजिए और पूरी जानकारी लीजिए। आप सभी को रक्षाबंधन के पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। जीतने की आदत तो होनी ही चाहिए, परंतु अगर हार हो जाए तो उसका सामना करने की साहस भी होने चाहिए, और यह तब होगा जब आप रिस्क उठाएँगे, और रिस्क नहीं उठा सकते तो कभी भी ऊंचाई तक आप नहीं पहुँच पाते हैं। इसे समझ लिया तो यही मकर राशि वाले लोगों के लिए अगस्त महीने में सफलता का गुरु मंत्र बन जाएगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ suresh shrimali और आप देख रहे हैं मकर राशि अगस्त राशिफल। आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें। आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ के बारे में कुछ जानना, पूछना चाहते हैं या मिलना चाहते हैं तो मैं 29 जुलाई को मुंबई हूँ, 30 जुलाई सूरत बड़ौदा और 31 जुलाई को अहमदाबाद रहूँगा। उसके बाद 8 और 27 अगस्त को दिल्ली, 18 और 26 अगस्त को मुंबई, 19 अगस्त नासिक, 28 अगस्त को कोलकाता, 29 अगस्त रांची, 20 से 27 सितंबर मैं लंदन में रहूँगा। लंदन, लेस्टर, बर्मिंघम यानी यूके की यात्रा पर। प्रिय साथियों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में सबसे पहले हम जानेंगे ग्रहों के परिवर्तन के बारे में। कौन सी डेट पर आपको अलर्ट रहना चाहिए, कौन सी शुभ डेट है, बिजनेस एंड वेल्थ, जॉब और profession, family life, love life और रिलेशनशिप की बात करेंगे, स्टूडेंट और लर्नर की बात करेंगे, सेहत और ट्रैवल प्लान की बात करने के बाद यादगार और शानदार अगस्त कैसे बने मकर राशि वाले लोगों के लिए होंगे विशेष उपाय। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं ग्रहों के परिवर्तन की। 6 अगस्त से शुक्र सेवंथ हाउस में कर्क राशि में रहेंगे। 10 अगस्त से मंगल पंचम भाव वृषभ राशि में रहेंगे। 17 अगस्त से सूर्य अष्टम भाव में सिंह राशि में अपनी घर वापसी करेंगे। 20 अगस्त से बुध नवम भाव कन्या राशि में रहेंगे। मूल त्रिकोण राशि, उच्च राशि और स्वग्रही हो जाएँगे। 31 अगस्त से शुक्र एट्थ हाउस में सिंह राशि में रहेंगे। मेरे प्रिय साथियों, आप, मैं, आम, खास कोई भी हो सकता है। महीने में 2-4 दिन नेगेटिव, काम में मन नहीं लगना, टेंशन, डिप्रेशन, डिस्टर्बेंस या किसी झंझट में फंसने के संभावना ज्यादा बनती है, ऐसा आपने नोटिस किया होगा। ऐसा तब होता है जब मकर राशि से चंद्रमा चौथे, आठवें और बारहवें जाए। चंद्रमा जो कि मन और मस्तिष्क के स्वामी, जब वो डैमेज होते हैं तो हमारे मन और मस्तिष्क को भी डैमेज करते हैं।
ये डेट मैं आपको एडवांस में इसलिए दे रहा हूं ताकि जब ये वक्त आए तो आप अपना और अपनों का ख्याल उस वक्त रख सकें। इसी कड़ी में एक, सत्ताईस और अट्ठाईस अगस्त को आठवें, नौ और दस अगस्त को बारहवें, सत्रह अगस्त, सत्रह अठारह अगस्त को चौथे रहेंगे। ख्याल रखिएगा। प्रिय साथियों, अब शुभ योगों से शुभ डेट्स भी हमने निकाले। सबसे पहले गज केसरी योग की बात करेंगे। दो, तीन, नौ, दस, इक्कीस, बाईस, तेईस और उनतीस, तीस अगस्त को चंद्रमा और गुरु का गज केसरी योग रहेगा। सत्रह से लेकर बीस अगस्त तक एट्थ हाउस से सूर्य बुध का बुधादित्य योग, उन्नीस और बीस अगस्त को पंचम भाव में चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग, नौ अगस्त तक फोर्थ हाउस में रोचक योग और इस पूरे महीने आपकी राशि में शश योग रहेगा। इसी से हमने आपका राशिफल तैयार किया है। ग्रह नक्षत्रों के साथ साथ देवी देवता भी आपको बड़ा आशीर्वाद देंगे। ग्यारह अगस्त रक्षाबंधन के रूप में, चौदह अगस्त कजरी तीज, पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता दिवस, अठारह अगस्त श्री कृष्ण जन्माष्टमी, तेईस अगस्त को बचबारस और इकतीस अगस्त से गणेश चतुर्थी महोत्सव शुरू होगा। शुरुआत बिजनेस एंड वेल्थ से करते हैं। मकर राशि में देखिए, सबसे पहले तो आपकी राशि में ही शश योग बना हुआ रहेगा। Iron, chemical, petrol, oil, building material, transportation, building construction, liquor, coal, properties और मशीनरी से जुड़े हुए लोग, माइनिंग से जुड़े हुए लोगों के लिए बड़े लाभ के नए अवसर मिलेंगे। व्यापार भाव पर देवताओं के गुरु बृहस्पति की पांचवी दृष्टि। बिजनेस डील में कोई गुरु आपका साथ देंगे। आपको प्रोफेशनलिज्म अपनाना चाहिए और ऐसे लोगों को हायर करना चाहिए, रिक्रूट करना चाहिए जिससे आप काम करें नहीं, करवाएं ज्यादा, तो आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। कोई अनुभवी व्यक्ति का मार्गदर्शन आपको मिलेगा। छह, सात, आठ और पंद्रह, सोलह अगस्त को चंद्रमा का सेवंथ हाउस से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे इस महीने आपके द्वारा अपनाए गए कुछ तरीके बिजनेस को मार्केट में चमका सकते हैं। धन भाव के लॉर्ड शनि का आपकी राशि में बैठना, शश योग बनाकर कर्म स्थान पर इसकी दृष्टि, कर्म में थोड़ा परिवर्तन करने से अगस्त क्रांति आ सकती है। अगस्त में इन्वेस्टमेंट करना फ्यूचर के लिए गोल तय करने के लिए बहुत अच्छा रहेगा। जमीन जायदाद में अच्छी डील आपको मिल सकती है। नए व्यापार का सृजन और व्यापार में परिवर्तन, कुछ नया परिवर्तन आपको शुभ और लाभ देगा। नौ अगस्त तक तो राहु मंगल का अंगारक दोष है, जो अज्ञात भय, घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता देंगे। लीगल कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, कहीं पैसा फंसना, नुकसान और धोखा हो सकता है। अलर्ट रहे, कोई अपना ही साथी आपको धोखा दे सकता है। नौ अगस्त तक <clears throat> मंगल की चौथी दृष्टि बिजनेस हाउस पर होने से लीगल अवेयरनेस के साथ साथ बिजनेस में आगे बढ़ने के लिए कुछ अलग तरह की मोडस ऑपरेंडी आपको तैयार करनी चाहिए। बात करते हैं जॉब और प्रोफेशन की। अगर आप लॉयर हैं, जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं या ऑलरेडी जुडिशरी में हैं, तो आपको नए मौके मिलेंगे आगे बढ़ने के, कुछ नए काम कर पाएंगे, अच्छे आपको केसेस मिल सकते हैं जिसे आप सॉल्व कर सकते हैं।
इसके साथ साथ जो लोग आईटी प्रोफेशन में हैं, मेडिकल फ़ील्ड में हैं और कोई भी प्रोफेशनल फ़ील्ड में है तो उन लोगों के लिए यह समय वरदान हो सकता है। 9 अगस्त तक फोर्थ हाउस पर मंगल स्वग्रह होकर रोचक योग बनाएँगे, जिससे जॉब छोड़कर दूसरी जगह पर जॉब करना या फिर अपने मकान का सपना साकार करना, दूसरी जगह पर मकान लेना और विदेश में जाकर जॉब करने का अवसर आपको मिलेंगे। फिर देखिए, शनि की दसवीं दृष्टि कर्म स्थान पर होने से वर्क प्लेस पर स्टाफ के द्वारा वातावरण खराब करने की पूरी कोशिश की जाएगी। कुछ दुष्कृत्य आपके खिलाफ किए जाएँगे, षड्यंत्र रचे जाएँगे, सतर्कता आपको खुद रखनी पड़ेगी। सत्रह अगस्त से सूर्य का टेंथ हाउस से तीन ग्यारह का संबंध रहेगा, जिससे अनएम्प्लॉयड पर्सन के लिए वर्किंग स्किल, स्टाइल और डेवलपमेंट और डिफरेंट तरीके से अपनी जॉब को पाने का अवसर मिलेगा। आप अगर इस जॉब के साथ साथ कुछ और करना चाहते हैं तो आपको अवसर ज़रूर मिलेंगे। राहु की सातवीं दृष्टि कर्म स्थान पर होने से जॉब में ट्रांसफ़र, मन मुताबिक जॉब में जाने के लिए थोड़ी मेहनत मशक्कत ज़्यादा करनी पड़ेगी। अज्ञात भय, घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता आपको सताएगी। इसके लिए आप योग, प्राणायाम, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ का सहारा ज़रूर लीजिए। आइए अब आगे बढ़ने से पहले मंथली वास्तु टिप जान लेते हैं। वास्तु शास्त्र के अनुसार आपके घर में यदि पूजा घर है तो हमेशा निर्विघ्न सुबह और शाम पूजा अर्चना, धूप अगरबत्ती करें और गूगल की धूप करें और कोशिश करें कि कपूर ज़रूर प्रज्वलित करें, सुखद जीवन बन जाएगा। अब बात करते हैं फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की। सबसे पहले देखिए गुरु की दृष्टि सेवंथ हाउस पर है। अगस्त के महीने में भाई बहनों के साथ रिश्ते मज़बूत करिए और अपने लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ बॉन्डिंग और मज़बूत करने के लिए छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज करना ही होगा। छह, सात, आठ और पंद्रह, सोलह अगस्त को चंद्रमा का सेवंथ हाउस से नवम पंचम राजयोग रहेगा। पारिवारिक जीवन में लव एंड अफेक्शन बढ़ेगा और रिलेशनशिप और बेहतर होंगे। ट्रांसपेरेंसी रखना होगा। प्यार, इश्क, मोहब्बत, रोमांच और रोमांस बढ़ेगा। वस्त्र आभूषण खरीदने के मौके मिलेंगे और कुछ शुभ और मांगलिक कार्यों की योग भी बनेंगे और ट्रैवल प्लान होगा सो अलग। छह से लेकर तीस अगस्त तक शुक्र सेवंथ हाउस में रहेंगे, जिससे आप पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में मौज मस्ती के साथ आगे बढ़ पाएँगे। अपनी स्किल, क्वालिटी, एबिलिटी को अपनाते हुए आप ज़रूर कुछ नया करिए, अलग करिए, आपको बहुत अच्छे लाभ मिल सकते हैं। अब बात करते हैं स्टूडेंट और लर्नर की। दो, तीन, ग्यारह, बारह और उनतीस, तीस अगस्त तक चंद्रमा का पंचम भाव से नवम पंचम राजयोग रहेगा। करंट इवेंट, जनरल नॉलेज को बढ़ाना, अदर करिकुलर एक्टिविटीज़ में भाग लेकर कंसंट्रेशन के साथ आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम में तैयारी के लिए अप्लाई करना, इस समय विशेष में अपनी स्ट्रीम चेंज करना, टीचर को बदलना या कोई जगह बदल सकते हैं। दूर दराज में पढ़ना है, कुछ करना है तो उसके लिए अप्लाई किया जा सकता है, सफलता ज़रूर मिलेगी।
यहां पर देवताओं के गुरु बृहस्पति का पराक्रम और लाभ का संबंध पढ़ाई के घर से बन रहा है, इसलिए स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स और लर्नर्स के लिए लक्ष्य भेदने के लिए सुख सुविधाएं प्राप्त हो जाएगी। कोई भी प्रकार की तकलीफ आ सकती है, लेकिन तकलीफ सॉल्व करने के लिए गुरु का आशीर्वाद आपको मिल जाएगा। चार, पांच, नौ, दस और इकतीस अगस्त को चंद्रमा का पंचम भाव से षडाष्टक दोष रहेगा। उस टाइम स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स को बहुत तकलीफ आ सकती है, ध्यान रखना पड़ेगा, केयरफुल रहना पड़ेगा, तब ही आप आगे बढ़ पाएंगे। आइए बात करते हैं सेहत और ट्रैवल प्लान की। इस महीने दो बार तो कम से कम आपको पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में यात्राएं करने का अवसर मिलेंगे। नौ, दस और सत्रह, अठारह अगस्त को चंद्रमा का अष्टम भाव से नवम पंचम राजयोग रहेगा। अपनी फुल बॉडी चेकअप करना, ऑपरेशन की डेट लेना, यात्रा में सावधानी रखना जरूरी होगा। नौ अगस्त तक फोर्थ हाउस में राहु मंगल का अंगारक दोष किसी से झड़प दुश्मनी करवा सकते हैं और कोई हाथापाई भी हो सकती है, लीगल कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, मेंटल स्ट्रेस बढ़ सकता है। इसके लिए जबरदस्ती के दुश्मन न बनाए जाए तो ही आपके लिए बेहतर रहेगा। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं अगस्त महीने में आपको क्या नहीं करना चाहिए। योग्य ज्योतिषी की सलाह लेकर आप अपने रत्न धारण करें, अंगूठी धारण करें, रुद्राक्ष धारण करें। तांत्रिक क्रियाओं, टोने टोटके से बचकर रहिए। किसी भी प्रकार से कभी भी किसी पशु पक्षी को सताए नहीं और नॉनवेज को छोड़ने के प्रयास करें। आगे बढ़ते हैं और उपाय जानते हैं जिससे मकर राशि वाले लोग यादगार और शानदार अगस्त को बना सके। ग्यारह अगस्त रक्षाबंधन पर भगवान श्री कृष्ण जी की पूजा करने से पहले हल्दी या केसर का तिलक लगाएं और राखी अर्पित करें। भाई को बालूशाही खिलाएं और मिले जुले धागे वाली राखी बांधिए। भाई शनि से संबंधित जैसे काले, नीले, जामुनी रंग की वस्तुओं का दान करें बहन के नाम से। अठारह अगस्त श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण को गंगा जल से अभिषेक करके भोग लगाएं। साथ ही देवकी सुत गोविंदाय नमः मंत्र का जाप करें। अंगूर, मीठा पान और केसर वाली मिठाई का भोग लगाएं। व्यापार में लाभ की प्राप्ति होगी। तेईस अगस्त बछबारस पर गाय को गेहूं से बना हलवा खिलाएं और हरा चारा जरूर खिलाएं। इकतीस अगस्त श्री गणेश चतुर्थी पर गणेश जी को नीले रंग के वस्त्र धारण करवाएं। साथ ही मावे का प्रसाद भोग में लगाएं। आग के पत्ते चढ़ाएं। सफेद पुष्प और चमेली के तेल में सिंदूर मिलाकर उन्हें चढ़ाएं तथा श्री गणेशाय नमः मंत्र का जाप करें। पूरे दस दिन गणेश जी की सेवा करें और रिद्धि सिद्धि के दाता आपको बड़ा आशीर्वाद जरूर देंगे। मेरे प्रिय मकर राशि वाले दर्शकों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। मुझसे पर्सनली मिल भी सकते हैं और पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में कुछ जानना चाहते हैं तो आप मुझसे टेलीफोनिक या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा जुड़ भी सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।